नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9news। स्वागत है आप सभी का आज की इस बड़ी खबर में। बड़ी खबर की शुरुआत महाराष्ट्र से। जी हां, महाराष्ट्र में बीते काफी समय से जो सियासी उथल-पुथल मची हुई है, जिस तरह से महाराष्ट्र के अंदर राजनीतिक गलियारों में चर्चाएं हो रही हैं एकनाथ शिंदे को लेकर, उद्धव ठाकरे को लेकर, देवेंद्र फडणवीस को लेकर, इन सब के बीच एक बड़ी खबर निकलकर सामने आई है। खबर यह है कि शरद पवार, उद्धव ठाकरे और कांग्रेस के विधायकों के साथ लगातार कई बैठकें चल रही हैं। जी हां, जिसमें यह तय किया जा रहा है कि भाई हमारे पास विधायक अभी कितने हैं, कितने पर आ, अगर हमें जरूरत पड़ती है तो हम विधानसभा में कितने विधायकों को कॉन्फिडेंस के साथ रख सकते हैं। और ऐसे में देखा जा रहा है कि शिवसेना को सबसे बड़ी मुश्किल हो रही है, क्योंकि शिवसेना के जो विधायक वो अलग हुए, कांग्रेस के तो बने, एनसीपी के बने, तो यहां पर उद्धव ठाकरे को अब तय करना है कि कैसे एकनाथ शिंदे को मनाया जाए। देखिए, राजनीति में साम दाम दंड भेद का हर तरीका अपनाया जाता है और यही राजनीति है। अगर वक्त पड़ता है तो शिंदे के कदमों में गिरना भी पड़ेगा उद्धव ठाकरे को। भाई ये मजबूरी है, या तो पावर, कुर्सी या शिंदे, या फिर आप विपक्ष में बैठिए। तो सीधे तौर पर हम देख रहे हैं कि शरद पवार राजनीति के अच्छे खासे जानकार हैं, उन्हें पता है कि क्या कुछ स्थिति बनी है। तो सीधे तौर पर हम यहां पर देख रहे हैं कि कहीं ना कहीं मौजूदा समय के अंदर जो हालात बने, स्थिति बनी है, वो सीधे तौर पर यह बता रही है कि एकनाथ शिंदे की नाराजगी खत्म हो सकती है। जी हां, बड़ा अपडेट अपने दर्शकों को बता दें, एकनाथ शिंदे की नाराजगी खत्म हो सकती है, क्योंकि उद्धव ठाकरे बहुत बड़े हद तक मान गए हैं। उद्धव ठाकरे, शरद पवार, कांग्रेस के विधायकों के साथ जो बैठक हुई है, मीटिंग हुई है, उसमें तय किया गया है कि एकनाथ शिंदे को जो चाहिए, जो मंत्रालय उन्हें पसंद है, वो ले सकते हैं। इस तरह से कहा जा रहा है क्योंकि एकनाथ शिंदे की जरूरत इस वक्त उद्धव ठाकरे को है, इस वक्त महाराष्ट्र को है, क्योंकि बीजेपी ने तो ऑफर दे दिया है पहले, लेकिन अभी पूरी तरह से काम नहीं हो पाया। तो सीधे सीधे तौर पर क्या देखा जा रहा है कि शिंदे की नाराजगी को खत्म करने के लिए उद्धव ठाकरे अब सामने आ रहे हैं। संजय राउत को जी हां मैदान में खड़ा कर दिया है और सीधे तौर पर देखा जा रहा है कि अगर एकनाथ शिंदे की नाराजगी खत्म होती है तो समझ लीजिए बीजेपी का खेल पूरी तरह महाराष्ट्र में फ्लॉप हो जाएगा और बीजेपी सरकार बनाते बनाते रह जाएगी। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।